नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे Yugcharan. आज से मई महीना शुरू हो गया है और नए महीने से कई सारे बदलाव भी लागू होते हैं और मई महीने में भी कई सारे बदलाव लागू हुए हैं। 1 मई से क्या-क्या बदलाव लागू हुए हैं, आइए उसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, डेली अपडेट के लिए Yugcharan चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ले। सबसे पहला अपडेट है कि आज से बदल जाएगा मनरेगा का समय। Rajasthan सरकार ने प्रदेश में गर्मी के प्रकोप को देखते हुए महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना मनरेगा के कार्य समय में 1 मई से परिवर्तन कर ग्रामीण क्षेत्रों में बड़ी राहत दी है। ईजीएस आयुक्त शिवांगी स्वर्णकार की ओर से जारी आदेश में राज्य सरकार के मनरेगा कार्य समय सुबह 6 बजे से दोपहर 1 बजे तक किया गया है। यह आदेश 1 मई 2024 से प्रभावी होकर 15 जुलाई 2024 तक प्रभावी रहेंगे। इसके बाद संबंधित जिलाधिकारी अपने अपने क्षेत्र की परिस्थितियों के अनुसार निर्णय लेंगे। उल्लेखनीय है कि राज्य में गर्मी का दौर है और कहीं-कहीं तो भीषण गर्मी है। ऐसे में 1 मई यानी श्रम दिवस के मौके पर मनरेगा में राहत देगी। इसके अलावा ICICI bank के नियम में होगा आज से बदलाव। ICICI bank ने भी सेविंग अकाउंट पर लगने वाले चार्ज में भी बदलाव किए हैं। 1 मई से नए चार्ज लागू होंगे। बैंक ने बताया कि डेबिट कार्ड पर अब सालाना फीस दो सौ रुपये कर दिया गया है। हालांकि ग्रामीण इलाकों में यह चार्ज निन्यानबे रुपये होगी। इसके अलावा दोस्तों, गर्मी की छुट्टियां 1 मई से शुरू। बीकानेर के राजकीय और निजी कॉलेजों में विद्यार्थियों के लिए गर्मी की छुट्टियां 1 मई से शुरू हो जाएंगी। कॉलेज आयुक्तालय की ओर से जारी आदेश के अनुसार महाविद्यालयों में विगत सामान्य अकादमिक सत्रों की तरह इस बार भी 1 मई से 30 जून तक अवकाश रहेगा। वहीं राज्य के सभी सरकारी तथा गैर सरकारी स्कूलों में गर्मी की छुट्टियां 17 मई से हो सकती हैं, जो कि 30 जून तक चलेंगी। 1 जुलाई से स्कूल फिर से पहले की तरह संचालित होंगे। अभी स्कूलों में परीक्षाएं ली जा रही हैं। इसके अलावा दोस्तों, LPG सिलेंडर की कीमत में बदलाव होगा। LPG सिलेंडर की कीमत हर महीने के पहले दिन बदलती है। गैस की कीमत तेल विपणन कंपनियां तय करती हैं। 14 किलो के घरेलू और 19 किलो के कमर्शियल सिलेंडर के दाम निर्धारित करती है। साथ ही पीएनजी और सीएनजी के दाम कंपनियां अपडेट करती हैं। मई महीने में LPG सिलेंडर की कीमतों में फिर से बदलाव देखने को मिलेगा। कीमतें बढ़ेगी या कम होगी, इसके बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है, लेकिन कीमतों में बदलाव की पूरी उम्मीद है। जल्द ही इसकी घोषणा हो सकती है, आज या कल। इसके अलावा दोस्तों, आज से बदलेगा Bhasma Aarti बुकिंग का तरीका। विश्व प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंग बाबा महाकाल मंदिर में Bhasma Aarti की बुकिंग में भी आज से बदलाव होने जा रहा है।
अभी मंदिर में पंद्रह दिन पहले जो बुकिंग भस्म आरती के लिए होती है, उसको अब मंदिर समिति एक मई से तीन महीने करने का फैसला लिया है। इससे दर्शनार्थी अपनी बुकिंग पहले से करवा पाएंगे। साथ ही एक ही मोबाइल नंबर और एक ही आधार कार्ड से तीन महीनों में एक बुकिंग कर सकेंगे। इसके अलावा डॉक्यूमेंट्स में मां का नाम होगा अनिवार्य। maharastra सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। maharastra कैबिनेट के मुताबिक अब कई जरूरी डॉक्यूमेंट में मां का नाम अनिवार्य होगा। यह फैसला 1 मई 2024 से लागू होगा। इन डॉक्यूमेंट्स में जन्म प्रमाण पत्र, स्कूल दस्तावेज, प्रॉपर्टी दस्तावेज, आधार कार्ड और पैन कार्ड जैसे सभी सरकारी दस्तावेजों पर मां का नाम अनिवार्य होगा। इसके अलावा दोस्तों, यस बैंक से जुड़े नियम में होगा बदलाव। यस बैंक की वेबसाइट के अनुसार 1 मई से बचत खाते पर लगने वाले मिनिमम एवरेज बैलेंस में बदलाव किया जाएगा। अकाउंट प्रो मैक्स में न्यूनतम बैलेंस पचास हजार रुपये होगा, जिस पर अधिकतम एक हजार रुपये चार्ज लगेगा। इसके अलावा दोस्तों, 1 मई को घोषित हुआ अवकाश, सरकार ने जारी किए आदेश। महात्मा गांधी नरेगा योजना अंतर्गत 1 मई को मजदूर दिवस पर श्रमिकों का अवकाश रहेगा तथा इसकी एवज में 2 मई को श्रमिकों का कार्य दिवस रहेगा। जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी व अतिरिक्त जिला कार्यक्रम समन्वयक जवाहर चौधरी ने बताया कि ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज विभाग के निर्देशानुसार 1 मई को मजदूर दिवस पर महात्मा गांधी योजनांतर्गत श्रमिकों का अवकाश रहेगा तथा इसकी एवज में निकटतम अवकाश दिवस गुरुवार 2 मई को श्रमिकों का कार्य दिवस रहेगा। इसके अलावा दोस्तों, ई kyc हुआ अनिवार्य, आदेश जारी। एलपीजी गैस कनेक्शन धारकों के लिए नया अपडेट। एलपीजी गैस कनेक्शन धारक अलर्ट हो जाएं। एलपीजी गैस कनेक्शन धारकों को अब ई kyc बायोमेट्रिक सत्यापन करवाना अनिवार्य है। इसके लिए केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्रालय ने हाल ही आदेश जारी कर दिए हैं। फिलहाल इसकी अंतिम तिथि तय नहीं की है, लेकिन आदेश में गैस एजेंसी संचालकों को अपने अपने एलपीजी गैस कनेक्शन धारकों की शीघ्र ई kyc करवाने के निर्देश दिए हैं। ऐसा नहीं करवाने पर गैस सिलेंडर की रिफिलिंग रोक दी जाएगी। फिलहाल इसके लिए उपभोक्ताओं को जागरूक करने को कहा है। इस संबंध में अब उपभोक्ताओं को एमएमएस से अलर्ट के मैसेज भेजे जा रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों, 1 जुलाई से अगर वाहनों ने नहीं लगाई hsrp तो परिवहन विभाग करेगा कार्रवाई। Rajasthan में 1 अप्रैल 2019 से पूर्व पंजीकृत सभी प्रकार के वाहनों पर high security registration number plate लगवाना अनिवार्य किया गया है। इसकी अंतिम तिथि 30 जून 2024 है। इसके बाद वाहनों पर high security registration number plate नहीं होने पर प्रथम बार पाँच हजार रुपये जुर्माना लगाया जाएगा।
इसके लिए वाहन स्वामी पुराने वाहनों पर हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगवाने के लिए एसआईएम के पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा बैंक से जुड़ी जानकारी जाने तो अगले महीने बैंक से जुड़ा कोई जरूरी काम है तो बिना देरी किए निपटा लें। आइए जानते हैं मई महीने में कब कब बंद रहेंगे बैंक। मई में बैंकों में बम्पर छुट्टियां पड़ा रही हैं और पूरे महीने में कुल चौदह दिन बैंकों में कामकाज नहीं होगा, यानी बैंक हॉलिडे रहेगा। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई द्वारा बैंक हॉलिडे लिस्ट के मुताबिक मई में पड़ने वाले इन अवकाशों में अक्षय तृतीया, maharashtra दिवस, रविंद्रनाथ टैगोर जयंती समेत अन्य छुट्टियां पड़ रही हैं। तो दोस्तों, ये थी मई महीने के बारे में जानकारी कि मई महीने में क्या की बदलाव होने जा रहे हैं। आप इस वीडियो को कौन से जिले से देख रहे हैं, कमेंट करके बताइए।